हेलो एवरीवन, सो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे geography of Jammu and Kashmir, जिसमें हम पढ़ेंगे, सबसे पहले हम इसमें देखेंगे districts of Jammu and Kashmir. ये इस सीरीज़ का पार्ट वन है। इसमें हम आज पढ़ेंगे डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ जम्मू। तो नेक्स्ट जो पार्ट आएगा हमारे पास, उसमें हम पढ़ेंगे कश्मीर डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में। तो इस वाले पार्ट में हम सिर्फ डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ जम्मू ही डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जम्मू और कश्मीर के अंदर कितने डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। तो आर्टिकल 370 के एब्रोगेशन से पहले जम्मू कश्मीर में ट्वेंटी ट्वेंटी टू डिस्ट्रिक्ट्स थे, जिसमें से लद्दाख भी जम्मू कश्मीर के अंदर आता था। आर्टिकल 370 की एब्रोगेट होने के बाद जम्मू कश्मीर में टोटल ट्वेंटी ट्वेंटी डिस्ट्रिक्ट्स रह गए हैं। जो बाकी दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो यूटी लद्दाख के अंदर चले गए हैं। तो Jammu Region के अंदर जो दस डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं उनके नाम है डोडा, जम्मू, कठुआ, किश्तवाड़, पुंछ, राजौरी, रामबन, रियासी, सांबा और उधमपुर। और जो कश्मीर रीजन के अंदर जो दस डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं उनके नाम हैं अनंतनाग, बडगाम, बारामूला, बांडीपुरा, गांदरबल, कुलगाम, कुपवाड़ा, पुलवामा, शोपियान और श्रीनगर। तो आज जो हम डिस्ट्रिक्ट्स डिस्कस करने वाले हैं वो जम्मू के ये वाले दस डिस्ट्रिक्ट्स हम डिस्कस करेंगे। तो Jammu Region के अंदर जो पहला डिस्ट्रिक्ट आता है वो है डिस्ट्रिक्ट डोडा। डिस्ट्रिक्ट डोडा की अगर हम बात करें तो इसका जो टोटल एरिया है 8912 स्क्वायर किलोमीटर है। तो डोडा डिस्ट्रिक्ट जो था वो 1948 में उधमपुर से अलग किया गया था। डोडा डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो मेन रिवर आता है वो है चिनाब रिवर, जिसके ऊपर जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं और कुछ अंडर कंस्ट्रक्शंस भी हैं, कुछ बन भी रहे हैं। तो उसमें से पहला जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है वो है सलाल, दूसरा है डोल हस्ती और तीसरा है बगलिहार प्रोजेक्ट। डोडा जो है मिनरल डिपॉजिट से भी जाना जाता है। बहुत सारे मिनरल डिपॉजिट्स पाए जाते हैं जैसे कि lead, mica, gypsum, graphite, copper etcetera. इसके अलावा बहुत सारे मिनरल्स डोडा के अंदर पाए जाते हैं। नेक्स्ट जो डिस्ट्रिक्ट आता है Jammu Region के अंदर वो है जम्मू। जम्मू को सिटी ऑफ टेम्पल्स के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि जम्मू के अंदर, जम्मू डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत सारे टेम्पल्स पाए जाते हैं, इसीलिए इस डिस्ट्रिक्ट को सिटी ऑफ टेम्पल्स भी कहा जाता है। जम्मू डिस्ट्रिक्ट जो है वो तवी रिवर के किनारे पाया जाता है। That is Jammu district is situated on the bank of river Tawi.
अगर एरिया की अगर हम बात करें तो जम्मू डिस्ट्रिक्ट का जो टोटल एरिया है 2342 स्क्वायर किलोमीटर। और most populous districts of Jammu and Kashmir, हमारे पास जो जम्मू डिस्ट्रिक्ट है सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जम्मू कश्मीर के अंदर जम्मू डिस्ट्रिक्ट में है और हाई लिटरेसी रेट है, दैट इज़ 83.45% जो है लिटरेसी रेट है जम्मू डिस्ट्रिक्ट के अंदर। सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे पीपल्स मिलेंगे आपको जम्मू डिस्ट्रिक्ट में। जम्मू डिस्ट्रिक्ट को रेल हेड ऑफ जम्मू और कश्मीर भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो है रेल का हेड भी, रेल हेड भी है, दैट इज़ यहाँ पे रेल सर्विस वगैरह जो है इनका हेड कम्प्लेक्स यहाँ पे पाया जाता है। इसके अलावा जम्मू डिस्ट्रिक्ट जो है इसके अंदर जो है नेशनल एयरपोर्ट भी पाया जाता है, जो कहाँ पे सिचुएटेड है, सतवारी में सिचुएटेड है। अब नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट जो जम्मू के जम्मू रीजन के अंदर आता है वो है कठुआ। कठुआ डिस्ट्रिक्ट को गेटवे ऑफ J&K भी कहा जाता है, क्योंकि जब हम पंजाब से जब आते हैं तो सबसे पहला जो डिस्ट्रिक्ट आता है जम्मू कश्मीर में वो कौन सा आता है, कठुआ ही आता है। तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, gateway of Jammu and Kashmir. जब जम्मू कश्मीर में हम एंटर होते हैं तो सबसे पहला डिस्ट्रिक्ट आता है कठुआ। कठुआ जो अपनी बाउंड्री शेयर करता है पंजाब के साथ साउथ में और हिमाचल प्रदेश ईस्ट में और उधमपुर के साथ शेयर करता है अपनी बाउंड्री नॉर्थ डायरेक्शन में। अगर एरिया की अगर हम बात करें कठुआ के अंदर जो टोटल एरिया है 2502 स्क्वायर किलोमीटर्स। जो रिवर्स फ्लो करते हैं कठुआ रीजन के अंदर वो हैं रावी और उज। इसके अलावा cables, stainless steel, utensils, cement pipes, electric goods, blended yarns, ये सब चीज़ें यहाँ पे मैन्युफैक्चर की जाती हैं, यहाँ पे बनाई जाती हैं। इसके अलावा कठुआ डिस्ट्रिक्ट के अंदर तीन डिस्टिंक्ट जोन्स आते हैं जिनका नाम है बॉर्डर, कंडी और हिली हिली एरिया। अब नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें वो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट हमारे पास है किश्तवाड़। किश्तवाड़ को लैंड ऑफ सैफायर और सैफरान के नाम से भी जाना जाता है। किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट 2007 में बना था। इसका टोटल एरिया है 17,737 स्क्वायर किलोमीटर। किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर सैफरान, एप्पल्स, एप्रिकॉट, प्लम्स और इसके अलावा बहुत सारे फ्रूट्स जो यहाँ पे उगाए जाते हैं, बट ये जो चार फ्रूट्स हैं ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्वांटिटी में आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा किश्तवाड़ के जो ब्लैंकेट्स, किश्तवाड़ के जो कंबल हैं वो बहुत ज़्यादा फेमस हैं पूरे J&K में। नेक्स्ट जो डिस्ट्रिक्ट आएगा हमारे पास वो है पुंछ। इसका एरिया हमारे पास है 1674 स्क्वायर किलोमीटर।
पुंछ में जो ट्रेड होती है वो अक्रॉस एलओसी और क्रॉसिंग पॉइंट जो होगा इसका वो है चकन बाग। इसके अलावा हिस्टोरिकल जो मुगल रोड है, मुगल रोड नहीं मुगल रोड है, वो पुंछ डिस्ट्रिक्ट को कश्मीर के साथ लिंक करती है। नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट हमारे पास है राजौरी। राजौरी जो था वो पुंछ से अलग किया गया था 1968 में। इसका टोटल एरिया है 2630 स्क्वायर किलोमीटर। कठुआ देसी घी, अनारदाना, चिकरी, कॉम्स और स्पून के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है। सेवन्थ डिस्ट्रिक्ट जो हमारे पास है वो है रामबन। रामबन को 2007 में डोडा से अलग किया गया था, अलग से एक डिस्ट्रिक्ट बनाया गया था। इसका एरिया टोटल हमारे पास है 1329 स्क्वायर किलोमीटर। इसके अलावा रामबन डिस्ट्रिक्ट में बगलियार प्रोजेक्ट जो चनाब रिवर पे बन रहा है वो भी कहाँ पे है? बगलियार पावर प्रोजेक्ट रामबन डिस्ट्रिक्ट के अंदर पाया जाता है। एट्थ जो डिस्ट्रिक्ट हमारे पास है वो है रियासी, जिसको 2007 में उधमपुर से अलग किया गया था। उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में से रियासी डिस्ट्रिक्ट निकला है। इसका टोटल एरिया है 1719 स्क्वायर किलोमीटर। रिवर चनाब जो है इस डिस्ट्रिक्ट से बहता हुआ चला जाता है आगे। तो इस डिस्ट्रिक्ट में एक लार्जेस्ट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है जो सबसे बड़ा है पूरे इंडिया में, वो कौन सा है? सलाल है, जो किस रिवर पे बन रहा है? चनाब रिवर पे बना हुआ है। इसके अलावा Vaishno Devi, Shivkhori, Darsar Baba and Baba Seyed are located in this district. Ninth district हमारे पास है सांबा। सांबा के अगर टोटल एरिया की बात करें हम, टोटल एरिया है इसका 904 स्क्वायर किलोमीटर। ये सांबा डिस्ट्रिक्ट जो था ये सेपरेट किया गया था जम्मू डिस्ट्रिक्ट से, किस आ, किस से? बाई पुरमंडल ब्रिज। जो पुरमंडल ब्रिज आता है जम्मू डिस्ट्रिक्ट और सांबा डिस्ट्रिक्ट के बीच में आता है। तो जम्मू डिस्ट्रिक्ट से सेपरेट कौन करता है सांबा को? पुरमंडल ब्रिज। इसको भी जम्मू डिस्ट्रिक्ट में से अलग किया गया था सांबा को। उसके अलावा उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट में से भी अलग किया गया थोड़ा जैसा। उसके अलावा कठुआ डिस्ट्रिक्ट, तीनों डिस्ट्रिक्ट में से थोड़ा थोड़ा करके सांबा डिस्ट्रिक्ट को अलग किया गया है 2007 में। अब लास्ट जो हमारे पास डिस्ट्रिक्ट आता है वो है उधमपुर डिस्ट्रिक्ट। उधमपुर डिस्ट्रिक्ट का नाम पड़ा था राजा उधम सिंह के नाम पे, जो गुलाब सिंह के बड़े बेटे थे। तो उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में नॉर्थन कमांड हेडक्वार्टर भी जो है इंडियन आर्मी का, वो भी इस डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है। उसके अलावा उधमपुर डिस्ट्रिक्ट जो है रिच इन मिनरल डिपॉजिट्स, यहाँ पे बहुत सारे मिनरल्स डिपॉजिट पाए जाते हैं जैसे coal, bauxite, manganese, gypsum, limestone etcetera. और उधमपुर के लोगों का जो कल्चर है वो कौन सा कल्चर है? पहाड़ी कल्चर है।